स्वागत है आपका अपने चैनल AG Investment में। फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे म्यूचुअल फंड्स में एमएफयू का अगला प्रोसेस क्या होगा। इससे पहले हमने देखा था कि एक ऐसा प्लेटफॉर्म जहां से हम अपने म्यूचुअल फंड्स को सही तरीके से देख सके, रख सके और फ्यूचर के लिए हम उसको बना सके। उसमें हमें क्या-क्या देखा था हमने, ऐसा प्लेटफॉर्म जहां पर सब कुछ मिलता है। और उसके बाद हमने देखा था कि कैन कैसे जनरेट करें, तो कैन के लिए आपने वीडियो देख लिया। मेरे प्लेलिस्ट में आप जाएंगे, एमएफयू कैन मिलेगा, एमएफयू कैन में प्लेलिस्ट में आएगा। उसके बाद क्या करना है, तीसरा वीडियोस जो दिया था अपना यूजर आईडी पासवर्ड कैसे क्रिएट करना है, तो ये वीडियोस भी आप हैं दिया हुआ है, आप अपना जाकर यूजर आईडी पासवर्ड कैसे क्रिएट करना है उसे भी आप देख सकते हैं। यूजर आईडी क्रिएट करने के बाद अब जो मेन इंपॉर्टेंट काम है वो काम हमारा है पे is registrations. Pay is registrations क्या है, इसको बोलते हैं बैंक मैंडेट। जो पे is registration है ना, इसको यानी आपको बैंक मैंडेट करना है। तो बैंक मैंडेट करने के लिए हमें क्या करना चाहिए वो मैं आज आपको बताने वाला हूं, तो इसे आप ध्यान से समझिए। सबसे बड़ी खूबी क्या है आपको एमएफयू कैन में कि आप अपना इन्वेस्टमेंट, चाहे आप लमसम करना चाहते हो या एसआईपी करना चाहते हो, ये आप अगर आप जैसे मान लीजिए आपने एमएफयू का कैन अकाउंट ओपन किया और इमीडिएट आपको पेमेंट करना है, तो आप यूपीआई से भी कर सकते हैं। यूपीआई का मतलब गूगल पे, पेटीएम, वो आपके पास अगर यूपीआई आपने बनाया हुआ है, आपके पास गूगल पे, पेटीएम है, तो वहाँ से भी आप इमीडिएट इन्वेस्ट कर सकते हैं। नेट बैंकिंग के पास ऑप्शन है, आपके पास एटीएम कार्ड का ऑप्शन है, एटीएम कार्ड से भी ऑप्शन कर सकते हैं। ऑटो डेबिट का फैसिलिटी है कि आपने एक डेट चूज कर दिया कि मेरा इस डेट को एसआईपी चलना चाहिए, वहाँ पे ऑटोमेटिक लग जाएगा। आपके पास ये सब कुछ नहीं है, आप आरटीजीएस और एनईएफटी करना चाहते हैं, ये भी फैसिलिटी आपको म्यूचुअल फंड्स यूटिलिटी ने दिया है। यानी जो भी इस समय अवेलेबल है फैसिलिटी सब कुछ दिया है। चेक से करना है तो चेक भी कर सकते हैं, लेकिन इस समय हम तो सब कुछ ऑनलाइन करने की बात कर रहे हैं, तो चेक पर क्यों जाए। तो इन सब चीज़ों के लिए हमारे पास एक इंपॉर्टेंट पार्ट है ई पे इज रजिस्ट्रेशन, या ई पे इज बोल दीजिए या बैंक मैंडेट बोल दीजिए, दोनों एक ही चीज़ है। बैंक मैंडेट इसलिए ज़रूरी है कि एक बार आपने बैंक मैंडेट कर दिया तो आपको कभी भी, चाहे एसआईपी स्टार्ट करना हो या आपको लमसम इन्वेस्ट करना हो, तो आपको नेट बैंकिंग और उस सब चीज़ों पे जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। एक सिंगल रिक्वेस्ट आप ओके करेंगे और आपकी बैंक से डिडक्शंस होके म्यूचुअल फंड्स में इन्वेस्ट हो जाएगा। तो इसलिए ई पे इज थर्ड पार्ट है जो सबसे इम्पोर्टेंट है।
म्यूचुअल फंड्स यूटिलिटी के लिए। तो ePayEzz हम कैसे रजिस्टर्ड करें? ई पे इज का मतलब देखो, पे इज तो मतलब हो गया हमारे को मैंडेट, और ई का मतलब इलेक्ट्रॉनिक। तो हम अपने एटीएम कार्ड से और नेट बैंकिंग से, अगर आपके पास नेट बैंकिंग नहीं है तो आप एटीएम कार्ड आपके पास है, सबके पास होता है, तब भी आप अपना ये बैंक मैंडेट रजिस्टर्ड कर सकते हैं। रजिस्ट्रेशन करना जरूरी है क्योंकि इसमें कई क्वेश्चंस मेरे पास आए थे, क्या हम हरदम हमें उसको रिक्वेस्ट करना पड़ेगा? नहीं, एक बार आपने अप्रूव कर दिया, जो डेट डाल दिया, उस समय से हर महीने अगर आप सप्ताह चूज करते हैं, हर सप्ताह अगर आप मंथ चूज करते हैं, क्वार्टर चूज करते हैं, जो भी आप चूज करते हैं उसके अकॉर्डिंग आपका इन्वेस्ट होना शुरू हो जाएगा और आपको अपने प्लेटफॉर्म पे दिखता रहेगा कि आपका क्या यूनिट है, कैसे है, क्या है। तो चलिए हम आपको दिखाते हैं कि ePayEzz registration करना कैसे कर सकते हैं। हमारे पास अगर एटीएम कार्ड और Debit Card है तो, या नेट बैंकिंग है तो, तो उसके लिए मैं आपको दिखाता हूँ। सो फ्रेंड्स, इसके लिए आपको अपना यूजर आईडी और पासवर्ड चाहिए जो आपने बनाया है। अगर आपने नहीं बनाया है तो पिछला वीडियो मैंने दिया हुआ है, जाकर देख लीजिए, आप आसानी से बना सकते हैं। तो मैं अपना यूजर आईडी और पासवर्ड यहाँ पर डाल देता हूँ और उसके बाद यूजर आईडी पासवर्ड डालने के बाद हम इसको आगे प्रोसेस करते हैं कि कैसे होगा। तो यूजर आईडी पासवर्ड्स मैंने यहाँ पर डाल दिया है। इसके बाद एक सेकंड ऑथेंटिकेशन डालेगा क्योंकि जो पासवर्ड हम बनाते हैं तो वहाँ पर दो पासवर्ड डालते हैं। तो ये हमने यहाँ पर कंप्लीट कर दिया। जैसे ये कंप्लीट करेंगे आपके पास ये डिटेल सामने आ जाएगा कि आपका ये प्लेटफॉर्म है, तो आप इसको देख सकते हैं। तो यहाँ पर देखेंगे आपका पूरा wish list, account, can can transactions और सारी चीज़ें, मतलब आपके पास जो भी प्लेटफॉर्म पे है सब चीज़ आपको दिखना शुरू हो जाएगा कि क्या-क्या चीज़ें हैं और क्या आपने किया हुआ है। आपकी अगर कोई और इन्वेस्टमेंट है तो ये भी यहाँ पर देखना शुरू हो जाएगा कि आपके क्या-क्या इन्वेस्टमेंट है और इसको आप देख सकते हैं। यहाँ पर डिटेल व्यू है, डिटेल व्यू पर भी जाकर आप देख सकते हैं। इस पर क्लिक करेंगे तो जितनी भी इन्वेस्टमेंट्स है आपके सारे चीज़ें आ जाएंगी। अगर आपने कोई गोल सेट किया है, यहाँ पर गोल सेटिंग का भी ऑप्शन दिया हुआ है कि मान लीजिए आप चाहते हैं कि आपको हायर एजुकेशन के लिए इतना पैसा चाहिए, आपको मैरिज के लिए इतना पैसा चाहिए, आपको सर्टेन चीज़ों के लिए पैसा चाहिए, तो वो गोल आप सेट कर सकते हैं और वो इसके अकॉर्डिंग आप जो भी म्यूचुअल फंड्स आप चूज कर रहे हैं उस म्यूचुअल फंड को उसमें टैग कर सकते हैं। तो जब आपका वो गोल पूरा होगा तो आपके पास ये इन्फॉर्मेशन आ जाएगी या आप उसको ट्रैक कर सकते हैं। इससे क्या होगा कि आप कभी भी अननेसेसरी म्यूचुअल फंड से छेड़छाड़ नहीं करेंगे और पैसे अपने नहीं निकालेंगे। तो इसके लिए ये जरूरी है बहुत सारी चीज़ें। तो आज का प्रोसेस है रजिस्ट्रेशन, कैन रजिस्ट्रेशन। तो हम यहाँ पर जाएंगे अकाउंट पर। अकाउंट पे जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पर आ जाएगा पहला अकाउंट प्रोफाइल, उसके बाद आता है ePayEzz registration, ठीक है। तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है ePayEzz registration पर।
क्लिक करते ही आपके पास आपकी बैंक डिटेल्स जो भी आपने डाला हुआ है उसमें रजिस्टर्ड किया हुआ है वो सामने आ जाएगा। तो यहाँ पर ऑप्शंस दिया हुआ, अगर आप देख रहे होंगे तो यहाँ पर एक कोने में ऑप्शन दिया हुआ है एडिट करने का या रिक्वेस्ट करने का, ठीक है। तो आपको यहाँ पर सिंपल क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद आपके देखिए यहाँ पर रखते ही ई पेज रजिस्ट्रेशन के लिए आ गया। यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे क्लिक करेंगे आपके पास ये पूरी बैंक की डिटेल्स सामने आ जाएगी। इसको स्क्रॉल करके नीचे जाइए। जब आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर ऑप्शन आता है कि हमें क्या करना है। यहाँ पर टाइप, तो टाइप में आप मैक्सिमम रहने दीजिए। उसके बाद एक मैक्सिमम अमाउंट है, मैक्सिमम अमाउंट ये आप वन टाइम अप्रूवल दे रहे हैं, बैंक मैंडेट दे रहे हैं कि इतने लाख तक का मैं इन्वेस्टमेंट करना चाहूँ कभी भी तो कर सकता हूँ। तो मैं तो कहूँगा कि इसमें मैक्सिमम जो लिमिट है वो डाल लीजिए, अदरवाइज व्हाटएवर आप चाहते हैं, अगर आप पचास हज़ार चाहते हैं तो पचास हज़ार डालिए, आप एक लाख चाहते हैं तो एक लाख डालिए, लेकिन इसकी मैक्सिमम लिमिट है दस लाख। पहले एक लाख तक था, अब ये दस लाख हो गया है, तो आप मैक्सिमम लिमिट आप दस लाख तक डाल सकते हैं। दस लाख इन्वेस्टमेंट का मतलब ये हो गया कि आपके एक अप्रूवल पर आपको इतना इन्वेस्टमेंट आप कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए कि आपने यहाँ पर पचास हज़ार रुपये डाला है और आपको अभी पचास हज़ार रुपये इन्वेस्ट करना है, तो सिंपल आप वन अप्रूवल पे पचास हज़ार रुपये आपका इन्वेस्ट हो जाएगा। लेकिन पचास हज़ार एक रुपये इन्वेस्ट करना है तो आपको फिर दोबारा एक और रिक्वेस्ट रेज करना पड़ेगा। तो ये मैक्सिमम लिमिट अमाउंट है, जितना आप चाहते हैं वहाँ पर आप डाल सकते हैं। तो चलिए अगर मैं कहूँ कि यहाँ पर मैं दस लाख रुपये डालना चाहता हूँ तो मैं दस लाख रुपये डाल देता हूँ। यहाँ पर अनटिल कैंसल यस या नो, आप कब तक चाहते हैं, तो मैं कहूँगा कि यस कर दीजिए कि जब तक ये चलता रहे चलता रहे, जब मैं कैंसिल करूं तब हो, तो ये यस कर दीजिए। स्टार्ट डेट, स्टार्ट डेट जो अभी लेटेस्ट आ रहा है वही डाल दीजिए और उसको यहाँ पर हमने सेलेक्ट कर लिया। जैसे फोर्टीन है तो फोर्टीन सेलेक्ट कर, नहीं यहाँ पर ले रहा है सिक्सटीन, तो सिक्सटीन हमने सेलेक्ट कर लिया। इसके बाद नीचे आता है ऑथेंटिकेशन मोड, क्या सेलेक्ट करना चाहते हैं, ठीक है ना। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे यहाँ पर दो ऑप्शन आ जाता है, एटीएम कार्ड यानी Debit Card, इंटरनेट बैंकिंग। तो जो आपके पास ऑप्शन अवेलेबल है, अगर आपके पास एटीएम कार्ड है तो एटीएम कार्ड सेलेक्ट कीजिए, इंटरनेट बैंकिंग है तो इंटरनेट बैंकिंग सेलेक्ट कीजिए। मैक्सिमम लोगों के पास Debit Card होता है, तो ये हमने यहाँ पर Debit Card सेलेक्ट किया, नीचे टर्म एंड कंडीशन सेलेक्ट किया और कुछ भी नहीं करना है और सिंपल यहाँ पर नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे नेक्स्ट बटन पे आप क्लिक करेंगे, यहाँ पर लिखा है कि maximum amount should not greater than ten lakh, तो हो सकता है कि मैंने थोड़ा ज़्यादा डाल दिया हो, तो ये इसको हम टेन लाख कर देते हैं और सेंड कर देते हैं। तो सेंड करते ही आपके पास ये एक डिटेल्स आ जाएगा।
एक बार आप वेरीफाई कर लीजिए कि आपका अकाउंट नंबर ये है और सब कुछ डिटेल्स आ जाएगा यहाँ पर पूरा लिखा हुआ, और आपको सारी जानकारी यहाँ पर होगी। तो इसमें क्या करना है, आपको सिंपल कुछ नहीं करना है, नीचे एक बार प्रोसीड कर देना है। जैसे प्रोसीड करेंगे तो आपके पास एक नया पेज खुलकर आ जाएगा जो एनपीसीआई का होता है, national payment corporation of India. तो ये क्या करता है कि आपका जो, क्योंकि गवर्नमेंट के पास सारी डिटेल्स है, तो यहाँ पर लेकर आपके पास चला आता है और वहाँ पर ये ऑथेंटिकेशंस के लिए आपके पास लेकर आता है। इसको स्क्रॉल करके नीचे आइए, ठीक है, यहाँ पर इसका रेफरेंस नंबर दिया हुआ है। तो नीचे आने के बाद यहाँ पर आप देखेंगे, क्योंकि हमने वहाँ पर Debit Card सेलेक्ट किया था तो Debit Card पे क्लिक हुआ आ गया। अब यहाँ पर आपको Debit Card नंबर मांगेगा। अगर आपके पास Debit Card है तो मैक्सिमम टाइम में ऑटोमेटिक यहाँ पर आता है। तो यहाँ पर Debit Card मांगेगा, यहाँ पर आपका पिन मांगेगा। अच्छा, Debit Card पिन किसी को नहीं देना, ये सब अपने आप से करना है। और उस पर एक्सपायरी डेट मांगेगा, क्योंकि अगर आप ये चीज़ें किसी और को शेयर करते हैं तो उसका मिसयूज होने के चांसेस हैं। तो यहाँ पर आपको अपना ATM card number, PIN number, उसका एक्सपायरी डेट डालना है और यहाँ पर जो टर्म एंड कंडीशन है सेलेक्ट कर देना है। सिलेक्ट करने के बाद सीधे सबमिट बटन पे क्लिक कर देना है। सबमिट बटन पे जब आप क्लिक करेंगे तो आपको ओटीपी आएगा, ओटीपी आप डालेंगे और ये वेरीफाई हो जाएगा। वेरीफाई होने के बाद ये रेफरेंस नंबर आपके सिस्टम पर अपडेट हो जाएगा और आपका ये पेज रजिस्टर्ड हो गया। तो सिंपल है, आप आसानी से, क्योंकि मैंने ऑलरेडी कर रखा है इसलिए मैं इसको करना नहीं चाहता, तो मैं यहाँ पर रिजेक्ट कर देता हूँ और आपका ये पेज रजिस्टर्ड हो गया है। अब आप जैसे वहाँ पर आपका अप्रूवल हो जाता तो यहाँ पर आप ऑलरेडी आपके पास आ जाता, यूआरएन नंबर लिखा हुआ आ जाता और आपके सिस्टम पर अपडेट हो जाता। तो उसके बाद आप अपना पूरा इन्वेस्टमेंट कहीं से कभी भी कर सकते हैं। सो, आशा करता हूँ कि आपको ये समझ में आ गया होगा। अगर फिर भी आपको कोई क्यूरीज है तो नीचे आप कमेंट्स कीजिए और ज्वाइन करना चाहते हैं तो मेरे टेलीग्राम पर आप जुड़ सकते हैं, वहाँ भी आप पूछ सकते हैं। कोशिश करूँगा मैं आपको हेल्प करने के लिए। Thank you, keep watching.